नमस्कार दोस्तों, मेरी क्लास में आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम अंग्रेजी के अक्षर यानी इंग्लिश वर्णमाला के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इंग्लिश में टोटल 26 लेटर्स यानी अंग्रेजी में 26 अक्षर हैं। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, ए को बड़े अक्षर में लिखा गया है। इसे हम इंग्लिश में कैपिटल लेटर या अपर केस कहते हैं। हिंदी में हम इसे बड़ा ए कहते हैं। बड़ा ए या कोई भी बड़ा अक्षर सेंटेंस के स्टार्ट में आता है, यानी अगर आप एक जुमला या एक वाक्य को शुरू करते हैं तो आपको बड़े अक्षर से शुरू करना होगा। कैपिटल लेटर और बहुत जगह यूज़ होता है, जैसे कि अगर आप किसी का नाम लिखते हो तो उसको कैपिटल में लिखना ज़रूरी है। उदाहरण के तौर पे अजय या दिल्ली लिखते हैं तो आपको अजय का ए और दिल्ली का डी ये दोनों अक्षर को कैपिटल में लिखना होगा। अब बड़े अक्षर के नीचे हमें छोटा अक्षर देखने को मिलता है, इसे हम स्मॉल लेटर कहते हैं। हिंदी में छोटा ए भी कह सकते हैं। छोटा ए या स्मॉल लेटर्स हम सेंटेंस यानी वाक्य और नामों के स्टार्ट में नहीं लिखते। इसके अलावा आमतौर पे हर जगह इस्तेमाल होता है। यानी कि स्मॉल लेटर्स का उपयोग वाक्य या नामों के शुरुआतों को छोड़कर आमतौर पे दूसरी जगह पे इस्तेमाल होता है। तो चलिए अब इंग्लिश के अक्षरों को एक एक कर कर उदाहरण के साथ जानते हैं। तो सबसे पहला अक्षर ए है। हम हर अक्षर को कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर दोनों में सीखेंगे ताकि आपको अच्छी तरह से याद रहे। ए, कैपिटल लेटर ए को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल लेटर ए को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण ए ऐसे होता है। ए से एप्पल आता है। एप्पल यानी सेब को कहते हैं। ए से एंट भी आता है। एंट का मतलब चींटी होता है।
बी कैपिटल बी को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल बी को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण बी ऐसे करते हैं। बी से बॉल आता है, गेंद को बॉल कहते हैं। बी से बनाना भी आता है, बनाना का मतलब केला होता है। सी कैपिटल सी को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल सी को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण सी ऐसे करते हैं। सी से कैट आता है, कैट यानी बिल्ली को कहते हैं। सी से कैप भी आता है, कैप का मतलब टोपी होता है। डी कैपिटल डी को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल डी को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण डी ऐसे करते हैं। डी से डॉग आता है, डॉग यानी कुत्ते को कहते हैं। डी से डोर भी आता है, डोर का मतलब द्वार या दरवाजा होता है। ई कैपिटल ई को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल ई को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण ई ऐसे करते हैं। ई से एलिफेंट आता है, एलिफेंट यानी हाथी को कहते हैं। ई से एग भी आता है, एग का मतलब अंडा होता है। एफ कैपिटल एफ को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल एफ को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण एफ ऐसे करते हैं। एफ से फिश आता है, फिश यानी मछली को कहते हैं। एफ से फ्लावर भी आता है, फ्लावर का मतलब फूल होता है। जी कैपिटल जी को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल जी को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण जी ऐसे करते हैं। जी से गोट आता है, गोट यानी बकरे को कहते हैं। जी से गन भी आता है, गन का मतलब बंदूक होता है। एच कैपिटल एच को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल एच को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण एच ऐसे करते हैं। एच से हाउस आता है, हाउस यानी घर को कहते हैं। एच से हैट भी आता है, हैट का मतलब टोपी होता है। आई कैपिटल आई को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल आई को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण आई ऐसे करते हैं। आई से इंडिया आता है। इंडिया का मतलब तो आपको पता ही होगा, यानी भारत देश को इंडिया कहते हैं। आई से आयन भी आता है। आयन का मतलब लोहा होता है। जे, कैपिटल जे को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल जे को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण जे ऐसे करते हैं। जे से जग आता है। जग यानी सुराही या घड़े को कहते हैं। जे से जूस भी आता है। जूस का मतलब रस होता है। आम का रस या कोई और रस भी हो सकता है। के, कैपिटल के को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल के को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उसका उच्चारण के ऐसे करते हैं। के से काइट आता है। काइट यानी पतंग को कहते हैं। के से किंग भी आता है। किंग का मतलब राजा होता है। कैपिटल एल को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल एल को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण एल ऐसे करते हैं। एल से लाइट शब्द आता है। लाइट यानी रोशनी को कहते हैं। एल से लायन भी आता है। लायन का मतलब शेर होता है। एम, कैपिटल एम को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल एम को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण एम ऐसे करते हैं। एम से मैन आता है। मैन यानी आदमी को कहते हैं। एम से मनी भी आता है। मनी का मतलब पैसे होते हैं। एन, कैपिटल एन को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल एन को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण एन ऐसे करते हैं। एन से नेक आता है। नेक यानी गर्दन को कहते हैं। एन से नोज भी आता है। नोज का मतलब नाक होता है। ओ, कैपिटल ओ को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल ओ को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण ओ ऐसे करते हैं। ओ से ऑरेंज आता है। ऑरेंज यानी संतरे को कहते हैं। ओ से वन भी आता है। वन का मतलब एक होता है। पी, कैपिटल पी को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल पी को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण पी ऐसे करते हैं। पी से प्लांट आता है। प्लांट यानी पौधे को कहते हैं। पी से पेन भी आता है। पेन का मतलब कलम होता है। क्यू, कैपिटल क्यू को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल क्यू को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण क्यू ऐसे होता है। क्यू से क्वीन आता है। क्वीन यानी रानी को कहते हैं। क्यू से क्वेश्चन भी आता है। क्वेश्चन का मतलब सवाल या प्रश्न होता है। आर, कैपिटल आर को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल are को ऐसे लिखते हैं। उसको pronounce यानी उसका उच्चारण आर ऐसे करते हैं। आर से रेन आता है। रेन यानी बारिश को कहते हैं। आर से रिंग भी आता है। रिंग का मतलब अंगूठी होता है। एस, कैपिटल एस को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल एस को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण एस ऐसे करते हैं। एस से सन आता है। सन यानी सूर्य या सूरज को कहते हैं। एस से सोप भी आता है। सोप यानी साबुन होता है। टी, कैपिटल टी को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल टी को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण टी ऐसे करते हैं। टी से टेबल आता है। टेबल यानी मेज को कहते हैं। टी से टीचर भी आता है। टीचर का मतलब अध्यापक होता है। यू, कैपिटल यू को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल you को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण यू ऐसे कहते हैं। यू से अम्ब्रेला आता है। अम्ब्रेला यानी छाता या छतरी को कहते हैं। यू से अंडर भी आता है। अंडर का मतलब नीचे होता है। वी, कैपिटल वी को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल we को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण वी ऐसे करते हैं। वी से विलेज आता है। विलेज यानी गांव को कहते हैं। वी से वेजिटेबल भी आता है। वेजिटेबल का मतलब सब्जी होता है। डब्ल्यू, कैपिटल डब्ल्यू को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल डब्ल्यू को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उसका उच्चारण डब्ल्यू ऐसे करते हैं। डब्ल्यू से वॉच आता है। वॉच यानी घड़ी को कहते हैं। डब्ल्यू से विंडो भी आता है। विंडो का मतलब खिड़की होता है। एक्स कैपिटल एक्स को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल एक्स को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उसका उच्चारण एक्स ऐसे करते हैं। एक्स से जेरोक्स आता है। जेरोक्स को हम हिंदी में जेरोक्स ही कहते हैं। कोई भी लिखावट या फिर राइटिंग को एक पेपर से दूसरे पेपर में कॉपी करने को जेरोक्स कहते हैं। एक्स से एक्सरे भी आता है। एक्सरे का मतलब बॉडी को स्कैन करना होता है। डॉक्टर हॉस्पिटल में एक्सरे निकालता है। वाई कैपिटल वाई को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल वाई को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उसका उच्चारण वाई ऐसे कहते हैं। वाई से येलो आता है। येलो यानी पीले रंग को कहते हैं। वाई से योगर्ट भी आता है। योगर्ट का मतलब दही होता है। जेड कैपिटल जेड को ऐसे लिखते हैं और स्मॉल जेड को ऐसे लिखते हैं। उसका pronunciation यानी उच्चारण जेड ऐसे कहते हैं। जेड से ज़ीरो आता है। ज़ीरो यानी शून्य को कहते हैं। जेड से जीब्रा भी आता है। जीब्रा का मतलब काला और सफ़ेद रंग वाला जानवर को कहते हैं। आज की हमारी क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप इसी तरह आसानी से इंग्लिश को सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इसी तरह इंग्लिश से जुड़ी सारी बातें जानने को मिलती रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली क्लास में। तो तब तक के लिए अलविदा।